समस्त देशवासियों, प्रदेशवासियों, रीवा जिलावासियों एवं विंध्यवासियों को गुढ़ थाना प्रभारी हरिशंकर तिवारी की तरफ से स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Vindhyatimes में। हम रोज की तरह आज भी हाजिर हुए हैं अपने दर्शकों के लिए मौसम की ताज़ा जानकारियों को लेकर। Madhya Pradesh में बीते कुछ दिनों से बारिश पर लगा ब्रेक अब खत्म होता दिखाई दे रहा है। मौसम विभाग ने Madhya Pradesh में एक बार फिर तेज बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया है। बुधवार को प्रदेश के कई इलाकों में भारी बारिश देखने को मिली, तो वहीं गुरुवार यानी कि आज सुबह से ही प्रदेश के कुछ इलाकों में रिमझिम बारिश का सिलसिला जारी रहा। आज यानी कि गुरुवार को लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की तरफ से प्रदेश के ग्वालियर चंबल संभाग में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। इन दोनों ही संभागों के दस से अधिक जिलों में तेज बारिश का अनुमान मौसम विभाग की तरफ से जारी किया गया है। मौसम विभाग की माने तो आज ग्वालियर, भिंड, श्योपुर, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर, निवाड़ी, टीकमगढ़, पन्ना, बालाघाट जिलों में तेज बारिश का अनुमान जताया गया है। तो वहीं राजधानी भोपाल, इंदौर, जबलपुर, उज्जैन समेत अन्य जिलों में गरज चमक के साथ हल्की बारिश का अनुमान मौसम विभाग की तरफ से जारी किया गया है। मौसम विभाग के द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार प्रदेश के मंडला, सिवनी, नर्मदापुरम, श्योपुर, रायसेन, छिंदवाड़ा, डिंडौरी, सागर, राजगढ़, बालाघाट जिलों में औसत से अधिक बारिश दर्ज की गई है। अगर पूरे Madhya Pradesh की बात की जाए तो अब तक प्रदेश में तीन दशमलव पाँच इंच ज्यादा बारिश दर्ज की गई है। भारी बारिश के चलते नदी तालाब उफान पर हैं। मुरैना के सबलगढ़ तहसील का टोंगा तालाब भारी बारिश के कारण फूट गया। अचानक मिट्टी की बनी तालाब की दीवार टूट गई है, जिसकी वजह से आसपास के कई गांवों में पानी भर गया। बताया जा रहा है कि करीब बीस गांव तालाब फूटने की वजह से प्रभावित हुए हैं। इससे सबलगढ़ और मुरैना मुख्य मार्ग में पानी भरने के कारण यातायात भी बाधित हो गया।
समस्त देशवासियों, प्रदेशवासियों, रीवा जिलावासियों एवं विंध्यवासियों को कांग्रेस पार्टी महिला मोर्चा प्रदेश प्रतिनिधि अर्चना त्रिपाठी की तरफ से स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।